Welcome back to my channel Cricforge, जहां पर आज हम बात करेंगे asia cup में होने वाले सातवें t20 मैच की। दोस्तों, सुपर फोर में पहुंचने वाली चारों टीमें लगभग फाइनल हो चुकी हैं, जिसमें ग्रुप ए से भारत और पाकिस्तान तो ग्रुप बी से afganistan और srilanka ने क्वालिफाई किया है। दोस्तों, ग्रुप फोर में सभी चारों टीमें एक दूसरे के खिलाफ एक एक मैच खेलेंगी। दोस्तों, इस मैच की बात करें तो ये मैच afganistan और srilanka के बीच तीन सितंबर को भारतीय समय के अनुसार लगभग शाम साढ़े सात बजे से शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा, जिसका सीधा प्रसारण स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क और डिज्नी हॉटस्टार पर देखा जा सकता है। दोस्तों, लीग स्टेज में afganistan के हाथों हार झेलने के बाद srilanka एक बार फिर पलटवार के लिए तैयार है। वहीं afganistan चाहेगा कि जो जीत का सिलसिला उसका चला रहा है उसे ऐसे ही बरकरार रखा जाए। इसके बाद दोस्तों, अगर शारजाह के मौसम की बात की जाए तो तापमान लगभग पैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा और बारिश की किसी प्रकार की कोई संभावना नहीं है। वहीं दोस्तों, अगर इस ग्राउंड की पिच की बात करें तो यहाँ की पिच बल्लेबाजी के अनुकूल मानी जाती है। यहाँ का ग्राउंड छोटा है, बाउंड्री छोटी है, जिसके कारण यहाँ अच्छे चौके छक्के देखने को मिलते हैं। लेकिन सेकंड इनिंग में स्पिनरों को कुछ मदद मिल सकती है, जिसमें जो टीम लगता है toss जीतेगी वो पहले toss जीतकर बल्लेबाजी करना चाहेगी। इस ग्राउंड पर अगर फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ इक्यावन रन रहा है। वहीं अगर सेकंड इनिंग के एवरेज स्कोर पर नज़र डालें तो एक सौ छब्बीस रन रहा है। इस ग्राउंड पर अगर हाईएस्ट टोटल की बात करें तो जिम्बाब्वे ने दो सौ पंद्रह रन बनाए थे afganistan के खिलाफ। वहीं अगर लोवेस्ट टोटल की बात करें तो नीदरलैंड चवालीस रन पर ऑल आउट हो गया था srilanka के खिलाफ। अगर इस ग्राउंड पर हाईएस्ट रन चेज की बात करें तो बांग्लादेश ने srilanka के खिलाफ एक सौ बहत्तर रन को सफलतापूर्वक चेज किया है। वहीं अगर लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो स्कॉटलैंड ने एक सौ बत्तीस रन को सफलतापूर्वक डिफेंड किया है afganistan के खिलाफ। इस ग्राउंड पर अगर पेस वर्सेस स्पिन के एक आंकड़े देखे जाएं तो लगभग बराबर से ही हैं। पेस गेंदबाजों ने जहां तिरपन विकेटें ली हैं, वहीं स्पिनरों को भी चौवन विकेटें मिली है। दोस्तों, अगर दोनों ही टीमों के ओवरऑल खेले गए पिछले पाँच पाँच मुकाबलों पर नजर डालें तो afganistan ने पिछले पाँच मुकाबलों में से चार मुकाबलों में जीत हासिल की है, जबकि एक मुकाबले में उसे हार झेलनी पड़ी है। वहीं srilanka ने अपने पिछले पाँच मुकाबलों में से दो मुकाबले जीते हैं, जबकि तीन मैचों में उसे हार मिली है। इसके बाद दोस्तों नज़र डालते हैं दोनों ही टीमों की Playing XI पे। तो पहले बात करते हैं srilanka की Playing XI की। Danushka Gunathilaka, P Nissanka, Kusal Mendis, C Asalanka, Bhanuka Rajapaksa, Dasun Shanaka, Wanindu Hasaranga, C Karunaratne, Maheesh Theekshana, A Fernando, D Madushanka. इसके बाद नज़र डालते हैं afganistan की संभावित Playing XI पर। हजरतुल्लाह जजई, रहमानतुल्लाह गुरबाज, करीम जन्नत, इब्राहिम जादरान, नजीबुल्लाह जादरान, मोहम्मद नबी, राशिद खान, ए ओमरजाई, नवीन उल हक, मुजीबुर रहमान, फैजलुल हक फारूकी। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं dream11 fantasy team की। तो विकेट कीपर के रूप में Kusal Mendis को टीम में रख सकते हैं। बैट्समैनों की बात करें तो डी गुणतिलका को टीम में रख सकते हैं, Bhanuka Rajapaksa को ले सकते हैं, नजीबुल्लाह जादरान, हजरतुल्लाह जजई, चार बल्लेबाज हम टीम में रख सकते हैं। इसके बाद ऑलराउंडरों की बात करें तो मोहम्मद नबी को, Wanindu Hasaranga और Chamika Karunaratne को ऑलराउंडरों के रूप में टीम में शामिल कर सकते हैं। वहीं अगर बॉलरों की बात करें तो राशिद खान, मुजीबुर रहमान और एफ फारूकी को टीम में रख सकते हैं। राशिद खान दोस्तों इसको कप्तान और वाइस कप्तान की बात करें तो राशिद खान को कप्तान और मुजीबुर रहमान को वाइस कप्तान बना सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों वीडियो को यही समाप्त करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।